तो रिसेंटली मैं इंटरनेट सर्फ कर रहा था और मेरे सामने एक ऐसा आर्टिकल आया, एक ऐसी स्टोरी आई जिसे मैं चाह कर भी इग्नोर नहीं कर पा रहा था। ये स्टोरी थी the haunted lady of Aarey colony की। अब इस स्टोरी से मैं बहुत ज़्यादा कनेक्ट कर पा रहा था क्योंकि खुद मेरा aarey colony से आना जाना रहता है और वहाँ पर मैंने खुद ने कुछ ऐसी अजीबो-गरीब चीज़ें एक्सपीरियंस की है जो कि अनएक्सप्लेनेबल है। mumbai के गोरेगांव सबर्ब्स में एक फॉरेस्ट है जिसके ठीक बीचों बीच एक रास्ता निकलता है जो गोरेगांव और पवई को कनेक्ट करता है। ये गोरेगांव से पवई के लिए सबसे फास्टेस्ट रूट है और इसे कहा जाता है aarey colony रोड। अब यहाँ रुक करके आपको एक बात बता दूं कि ये जो aarey colony वाला रोड है ये पूरे mumbai का सबसे स्कैरी, सबसे haunted रूट माना जाता है। डिस्पाइट ऑफ द फैक्ट कि ये रूट गोरेगांव से पवई के लिए सबसे ईजी रास्ता है, फिर भी लोग रात के नौ बजे के बाद इस रास्ते से गुजरने से डरते हैं। अक्सर लोग रात को एक दूसरा लॉन्ग रूट लेकर के जाना पसंद करते हैं, लेकिन इस रोड से जाने से वो घबराते हैं। अब इस रूट से गुजरने वाले बहुत से लोगों ने ये चीज़ें क्लेम की है कि उन्हें उस रास्ते पर बहुत ही अजीबोगरीब चीज़ें नोटिस की है। अब कई लोगों का मानना है कि रात को इस रूट से गुजरते हुए उन्होंने जंगल से बच्चों के रोने की आवाज़ें सुनी है और कुछ लोगों ने रात को इसी जंगल से औरत की चीखने की आवाज़ें भी सुनी है। और बस इतना ही नहीं, कई लोगों ने यह भी दावा किया है कि उन्होंने रात को इस रूट पर एक लेडी को देखा है जिसने वाइट कपड़े पहने हुए थे। वो लेडी इनसे लिफ्ट मांगती थी और अगर ये लिफ्ट ना दे तो वो उनके व्हीकल के पीछे भागना शुरू कर देती थी। और अगर कोई इसको लिफ्ट दे भी देता है तो थोड़ी दूर चलने पर अचानक से वो लेडी कहीं पर गायब भी हो जाती है। अब क्योंकि ये बहुत ही एक वाइड फॉरेस्ट एरिया है तो बहुत से लोगों का मानना है कि यहाँ पर क्रिमिनल्स ने एक्चुअल में कई मर्डर्स किए हैं और कई डेड बॉडीज को उन्होंने यहाँ पर दफनाया है और उन्हीं डेड बॉडीज की आत्माएं यहाँ पर घूमती है। और शायद यही एक रीज़न है कि रात के नौ बजे के बाद कोई ऑटो ड्राइवर भी इस रास्ते से जाने के लिए रेडी नहीं होता। तो आज जो हम स्टोरी कवर करने वाले हैं ये एक अभी नाम के लड़के की स्टोरी है जिसने ये क्लेम किया है कि ये कहानी सच्ची घटनाओं पर आधारित है। तो एक रात अभी अपने ऑफिस से लेट छूटता है, लगभग रात के ग्यारह बज रहे होंगे। अभी ने एक ऑटो रुकाया, उसमें बैठकर वो ऑटो ड्राइवर से कहता है कि भैया कांदीवली पहुंचा दीजिए। ऑटो ड्राइवर मीटर डाउन करता है और वो यू टर्न लेने लगता है। तो फौरन अभी उसे रोककर कहता है कि भैया aarey colony से ले लीजिए, थोड़ा जल्दी पहुंच जाएंगे। ये बात सुनते ही ऑटो ड्राइवर हैरानी के साथ अभी की तरफ देखता है और कुछ देर देखने के बाद वो कहता है कि भैया aarey colony से नहीं जाऊंगा। लेकिन अभी उससे कहता है कि भैया मैं ऑलरेडी लेट हो चुका हूँ, अगर आपको चाहिए तो 100-200 ज़्यादा ले लीजिए, लेकिन आप मुझे उस रूट से जल्दी पहुंचा दीजिए। थोड़ी देर मनाने के बाद वो ऑटो ड्राइवर ज़्यादा पैसे लेने पर एग्री हो जाता है और ऑटो को aarey colony से लेकर चलना शुरू कर देता है। अब क्योंकि रात बहुत ज़्यादा हो गई थी तो मुश्किल से ही कोई दूसरी गाड़ी उस रोड पे दिख रही थी। घनी झाड़ियों के बीच सिर्फ एक ऑटो की लाइट थी जिसमें कुछ दिखाई दे रहा था, वरना चारों तरफ अंधेरा ही अंधेरा था। अब जैसे ही वो ऑटो जंगल में आगे बढ़ता जा रहा था, वो ऑटो ड्राइवर बार-बार मिरर से पीछे देख रहा था, मानो जैसे वो बहुत डरा हुआ हो और कंफर्म कर रहा हो कि सब कुछ ठीक है या नहीं। अब वहां से आगे चलते चलते उस रोड पर उन्हें ना तो कोई इंसान और ना तो कोई गाड़ी दिखाई दे रही थी कि अचानक उनकी नज़र एक पेड़ पर पड़ती है जिसके नीचे एक लेडी खड़ी थी जिसने वाइट कपड़े पहने हुए थे और वो लिफ्ट मांग रही थी। अब उस लड़की को देखने पर अभी के दिल में अलग-अलग ख्याल आने लगे। वो सोचने लगा कि शायद ये लड़की के साथ कोई दुर्घटना घटी हो या फिर कोई कमीने इंसान ने इस बंदी को यहाँ छोड़ दिया हो। फिर दूसरी तरफ वो सोचने लगता है कि शायद हो सकता है कि ये कोई ट्रैप हो जहाँ हमें रोक कर हमें लूट लिया जाएगा। अब वो ये सब चीज़ें सोच ही रहा था कि ड्राइवर की आवाज़ आती है कि साहब क्या करना है, रोकना है या फिर चलना है। अब वो ऑटो ड्राइवर सोच रहा था कि अभी ऑटो रोकने से मना कर देगा और जल्दी चलने के लिए कहेगा, लेकिन अभी कहता है कि ऑटो को थोड़ा स्लो कर दीजिए और उस औरत के पास से चलिए ताकि हम एटलीस्ट देख तो सके कि वो सच में किसी परेशानी में है या फिर ये कोई ट्रैप है। अब जैसे ही वो उस लड़की के करीब जाते हैं तो वो देखते हैं कि कोई 22 से 25 साल की लड़की है जो बहुत ज़्यादा परेशान लग रही है। और उन्होंने जैसे ही आसपास देखा कि कोई खतरा नहीं है, कोई ट्रैप नहीं है, तो अभी उसे गाड़ी रोकने को कहता है। अब ये सुनकर ड्राइवर गाड़ी तो रोक देता है, लेकिन वो इंजन बंद नहीं करता और एक्सेलेरेटर पे अभी भी उसका हाथ होता है। अब वो उस लड़की की तरफ देखता है और कहता है कि मैडम इतनी रात गए आप इस सुनसान सड़क पे इस जंगल में अकेले क्या कर रहे हो, क्या हम आपकी कोई मदद कर सकते हैं? उस लेडी ने इस बात का कोई जवाब तो नहीं दिया, लेकिन अभी की तरफ बहुत ही वियर्ड और एक्सप्रेशनलेस तरीके से देखने लगी। ये देखकर अभी भी थोड़ा अजीब फील करने लगा, लेकिन उसने हिम्मत जुटा के दोबारा पूछा कि मैडम क्या हम आपकी कोई मदद कर सकते हैं? ये सुनकर वो लेडी उनके तरफ आगे बढ़ती है और हाथ से आगे का इशारा करके बताती है। अब हाथ का इशारा देखकर अभी उस लेडी से पूछता है कि क्या मैं आपको आगे तक छोड़ दूं? तो वो लेडी हाँ के लिए सर हिलाती है और उस ऑटो में बैठ जाती है। अब उस रोड पर आगे बढ़ते हुए अभी अपनी नज़रें छुपा करके उस लेडी को देखता है तो उसे बहुत ही अजीब सी फीलिंग आती है। उस लेडी के चेहरे पे कोई एक्सप्रेशन नहीं और बहुत वियर्ड तरीके से वो सामने देख रही थी। अब इसी क्यूरियोसिटी में वो उस लेडी से पूछता है कि मैडम आपको मैं कहाँ छोड़ दूं? तो वो लेडी बहुत ही क्रीपी आवाज़ में जवाब देती है कि बस 15 मिनट आगे।
अब ये जवाब सुनकर अभी बहुत हैरान हो जाता है, क्योंकि इस जंगल को ख़त्म होने के लिए ही अभी 25 से 30 मिनट और बाकी है और ये लेडी 15 मिनट की दूरी पे उतर कर जाएगी कहाँ? 15 मिनट के बाद तो जंगल ही है। तो वो इस बात से डर कर उस लेडी से पूछता है कि मैडम 15 मिनट पे उतर के आप करोगे क्या, वहाँ तो कुछ भी नहीं है। तो वो लेडी थोड़ा रुक कर उसको जवाब देती है कि मैं एक नर्स हूँ और वहाँ पर मेरी मेड की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है, मैं उसकी हेल्प करने के लिए वहाँ जा रही हूँ। और ये सुनकर उसकी भी हालत ख़राब हो गई थी। वो ऑटो को जितना हो सके उतना तेज़ी से दौड़ा रहा था और कुछ दिल ही दिल में कुछ पढ़ रहा था, जैसे कि कोई हनुमान चालीसा या कोई मंत्र पढ़ रहा हो। अब अगले 10-15 मिनट तो ऐसे गुजरे कि मानो जैसे 1-2 घंटे हो गए हो। उस लेडी ने ड्राइवर को टच कर कर कहा कि भैया यहीं रोक दो। जैसे ही उसने उसको टच किया तो उसके हाथ इतने ठंडे थे कि ड्राइवर को बहुत ही अजीब फील हुआ कि किसी इंसान के हाथ इतने ठंडे कैसे हो सकते हैं। डर के मारे उस ड्राइवर के पसीने छूट गए, लिटरली वो कांपने लगा। लेकिन जैसे तैसे करके उसने उस रिक्शा को रोक दिया ताकि किसी तरीके से इस बला से छुटकारा पा सके। अब क्योंकि वो लेडी जहां उतरी थी उस रोड पर कोई नहीं था और ये बात अभी को बहुत ज़्यादा परेशान कर रही थी, तो उसने उस लेडी से पूछा कि मैडम क्या हम आपकी मदद कर सकते हैं, हम आपकी मेड को लेकर इसी ऑटो में हॉस्पिटल लेकर जा सकते हैं। लेकिन उसने इनकार कर दिया। उसने कहा कि मैं एक ट्रेन नर्स हूँ और मैं ये ऐसी सिचुएशंस को हैंडल करना जानती हूँ। आपने जो किया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद, लेकिन आप बस मेरा एक काम कर दीजिए, मेरी मॉम को फ़ोन करके बता दीजिए कि मैं बिल्कुल सेफ़ हूँ और मैं कल तक घर पर पहुँच जाऊँगी। अभी ने फ़ौरन उसकी मॉम का नंबर नोट किया और वो औरत, वो लेडी नंबर देते ही वहाँ से चली गई। अब जैसे ही वो लेडी वहाँ से चले जाती है तो ड्राइवर फ़ौरन एक्सीलेटर देता है और गाड़ी को दौड़ाता हुआ आगे बढ़ जाता है। और उसके बाद अभी उस लेडी की मॉम को कॉल करने के लिए कॉल लगाता है तो बहुत ज़्यादा हैरान हो जाता है, क्योंकि फ़ौरन उसके फ़ोन की बैटरी लो दिखाती है और उसका फ़ोन डेड हो जाता है। ये बात उसको बहुत ज़्यादा परेशान कर देती है, क्योंकि उसको याद था कि रिक्शा में बैठने से पहले उसकी फ़ोन की बैटरी ऑलमोस्ट फुल थी। अब फ़ौरन वो ड्राइवर को बोलता है कि भैया प्लीज़ आपका फ़ोन देना, मुझे एक कॉल लगाना है। लेकिन ड्राइवर कहता है कि भैया सॉरी, लेकिन मेरे पास बैलेंस नहीं है। अब जैसे तैसे करके वो दोनों aarey colony क्रॉस कर लेते हैं और वो अपने घर पर पहुंच जाता है। घर पे पहुंचकर सबसे पहला काम वो अपने फ़ोन को चार्ज पर लगाता है और चार्ज होने से पहले ही चार्जिंग पे लगे हुए फ़ोन से ही वो कॉल लगा देता है उसकी मॉम को। अब कॉल लगाने पर उसको सामने से एक ओल्ड लेडी की आवाज़ आती है। अभिषेक उससे पूछता है कि क्या आप मानसी की मम्मी हो? तो वो सामने से कहते हैं कि हाँ मैं मानसी की मम्मी हूँ, बोलिए क्या बात है।
तो अभी उसको बताता है कि आपकी बेटी मानसी ने मुझे आपका नंबर दिया और वो aarey colony पर मुझे मिली थी, वो बहुत ज़्यादा परेशान थी। और वो पूरी कहानी उसकी मॉम को सुनाता है और कहता है कि आप जा कर के या किसी को भेजकर अपनी बेटी को घर पर बुलवा दीजिए, वहाँ पर रहना खतरे से खाली नहीं है। अब ये वाली बात सुनकर वो ओल्ड लेडी थोड़ी देर के लिए चुप हो जाती है, मानो कि वो एक शौक में चली गई हो। और फिर थोड़ी देर बाद वो गुस्से में कहती है कि तुम मेरे साथ ये घिनौना मजाक कर रहे हो। अभिषेक भी परेशान हो जाता है और वो कहता है कि मैं आपको परेशान क्यों करूंगा, ये चीज़ें मेरे साथ अभी हुई है और आपकी बेटी बहुत ज़्यादा परेशान है, इसीलिए मैंने आपको कॉल किया है। लेकिन सामने से जो रिस्पॉन्स आता है वो सुनकर अभिषेक के पैरों तले ज़मीन खिसक जाती है। वो ओल्ड लेडी बताती है कि उसकी बेटी मानसी 3 साल पहले aarey colony में ही मर चुकी है, वहाँ पर उसका किसी ने मर्डर कर दिया था और वो मानसी नहीं बल्कि उसकी आत्मा थी। और इतना ही नहीं, उस लेडी ने यहाँ तक के बताया कि तुम चौथे इंसान हो जिसने यह दावा किया है, जिसने हमें कॉल किया है कि आपकी बेटी aarey colony में देखी गई है। अब आप लोगों का क्या मानना है इस पूरी स्टोरी के बारे में? ये स्टोरी पूरी तरीके से सही है या गलत, ये तो मैं नहीं बता सकता, लेकिन हाँ, aarey colony से मेरा भी गुजरना हुआ है और मैं ये बात डेफिनेटली बोल सकता हूँ कि वहाँ पे कुछ ना कुछ तो नेगेटिव एनर्जी ज़रूर है जो मैंने भी फील की है। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी और आप इन सब चीज़ों के बारे में क्या नैरेटिव रखते हो, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। और अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसे शेयर कर दीजिए। ये तो हो गई भूत प्रेत की कहानी, कुछ लोग इस पे विश्वास करते हैं, कुछ लोग नहीं करते, लेकिन एक ऐसी कहानी जहां पर एक इंसान ही एक भूत से ज़्यादा खतरनाक बन जाता है कि एक इंसान कैसे अपने ही लिव इन पार्टनर के टुकड़े टुकड़े करके उनको कुत्तों को खिला देता है। जानिए पूरी स्टोरी इस लिंक पे क्लिक करके।